Hello friends, welcome back. जैसे कि आपने थंबनेल में देखा, इस ब्लॉग में मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ न्यूजीलैंड की कुछ ओपनिंग के बारे में। फ्रेंड्स, आपको पता ही होगा न्यूजीलैंड जो है एक इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री है और ये आज के रेट में जो न्यूजीलैंड डॉलर है वो अप्रॉक्स फिफ्टी रुपी का है, यानी कि एक न्यूजीलैंड डॉलर जो है आज की रेट में अप्रॉक्स भारत के पचास रुपये के बराबर है। यहाँ की कैपिटल है वेलिंगटन। बाकी की इन्फॉर्मेशन आप गूगल कर सकते हैं। जल्दी से मैं आ जाता हूँ पॉइंट पर कि क्या डेजिग्नेशन के लिए ओपनिंग है। फ्रेंड्स, यहाँ पर स्टील फैब्रिकेटर्स चाहिए, स्टील वेल्डर्स चाहिए, स्पेशली वही वेल्डर चाहिए जिनको इंग्लिश आता हो, प्रेफरेबली आपके पास आईटीआई हो, और बहुत अच्छा होगा अगर आपने इंडिया में किसी प्रेस्टिजियस ब्रांड के साथ काम किया हो जिसको आप जस्टिफाई कर सकें, आपके पास वहाँ का आई कार्ड हो, वर्क एक्सपीरियंस हो। और अगर आपने ओवरसीज़ काम किया है, मान लीजिए आपने गल्फ़ में काम किया है, जीसीसी कंट्रीज़ में काम किया है, देन नथिंग लाइक इट. तो आपने एक क्राइटेरिया समझ लिया होगा फ्रेंड्स। डेजिग्नेशन क्या है स्टील वेल्डर्स का, इंग्लिश भी आना चाहिए, आईटीआई होना चाहिए और आपको गल्फ़ का एक्सपीरियंस होना चाहिए। लेकिन अगर आपको गल्फ़ का एक्सपीरियंस नहीं है, आपने इंडिया में काम किया है, तो आपने जेन्युइनली किसी बड़ी कंपनी में काम किया हो जिसका एक्सपीरियंस आप शो कर सकें, ये आपको समझना है। क्योंकि फ्रेंड्स न्यूजीलैंड का वीज़ा का जो प्रोसेस रहेगा उसमें सभी डॉक्यूमेंट्स की हमें ज़रूरत होगी। मीन्स बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि अपना खुद का काम करते हैं या अपनी छोटी सी दुकान है, तो प्लीज़ आपका वीज़ा स्टैम्प कराने में काफ़ी दिक्कत होगा। तो क्राइटेरिया को आप पहले समझ लें। सैलरी यहाँ पर काफ़ी अच्छी है, क्या प्रोसेस रहेगा सब कुछ मैं बताऊँगा, लेकिन एक बार फिर से मैं आप लोगों को with due regard, with due respect बोलना चाहूँगा कि देखिए, फ़िलहाल न्यूजीलैंड की यही ओपनिंग है हमारे पास जो मैंने आपको बताई। इसके अलावा फ़िलहाल कोई और ओपनिंग नहीं है न्यूजीलैंड की, क्योंकि बहुत सारे लोग you know बहुत ज़्यादा क्रेज़ी हैं, ईगर हैं, you know they want to reach New Zealand anyhow. तो हम लोगों के पास फ़िलहाल एक यही ओपनिंग है जिसका क्राइटेरिया मैंने आपको बता दिया, genuine work experience, preferably ITI होना चाहिए और इंग्लिश भी आना चाहिए क्योंकि इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री है। जब ये सभी डॉक्यूमेंट्स होंगे तभी आपका वीज़ा स्टैम्प हो पाएगा, अदरवाइज़ नहीं हो पाएगा। और कोई शॉर्टकट नहीं है और कोई ओपनिंग न्यूजीलैंड का नहीं है, सिर्फ यही ओपनिंग है। और आपने अभी कोई एडवांस नहीं देना है, आपने कोई टोकन मनी नहीं देना है, अभी नहीं देना जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता। ऑन द स्पॉट बुलाकर आपकी टेस्टिंग करी जाएगी, क्लाइंट वहाँ पर देखेगा आपको कितना काम आता है, आपके डॉक्यूमेंट क्रॉस चेक किए जाएंगे, उसके बाद ही आपका सिलेक्शन होगा। नेचुरली इस प्रोसेस में थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो आपने करना क्या है, नीचे जो मैं ईमेल आईडी को दे रहा हूँ resume at the rate Contramentors dot com, इस पर आप अपने डॉक्यूमेंट्स का एक पीडीएफ फाइल भेज दें। हो सकता है इस ब्लॉग को आप इंडिया से देख रहे हों, नेपाल से देख रहे हों, या फिर आप इस समय गल्फ़ में या किसी और कंट्री में काम कर रहे हैं, लेट्स से आप मलेशिया में काम कर रहे हैं या गल्फ़ के किसी देश में काम कर रहे हैं और आप वहाँ से माइग्रेट होना चाहते हैं न्यूजीलैंड, पॉसिबल है बशर्ते प्रोवाइडेड आपके पास ये सारे सर्टिफिकेशंस हों। मीन्स आपके पास जेन्युइन वर्क एक्सपीरियंस है, आपके पास जेन्युइन टेक्निकल कोई सर्टिफिकेट, डिग्री या डिप्लोमा है, और आप उसको प्रूव कर सकें और आपको इंग्लिश भी आता है, एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट इंग्लिश आना चाहिए, राइट। तो ये था क्राइटेरिया फ्रेंड्स। अब आ, क्या काम करेंगे, कितना अर्निंग होगा, अर्निंग का एक आइडिया मैं आपको देता हूँ। अप्रॉक्स यहाँ पर जो आप अर्न कर पाएंगे दो से ढाई लाख रुपए इंडियन करेंसी में, और अगर न्यूजीलैंड डॉलर में बात करूँ तो चार हज़ार से पाँच हज़ार न्यूजीलैंड डॉलर इतना अर्न आप कर पाएंगे। कंपनी का काम क्या है, एम्प्लॉयर क्या करते हैं, बेसिकली ये ग्रीन हाउसेज आपने देखे होंगे जहाँ पे पौधों को उगाया जाता है, है ना। तो ग्रीन हाउसेज के जो इनके पास कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, एक, एक जो है वेल एस्टेब्लिश कंपनी है, उनको चाहिए। इन्होंने हमें बोला था कि हमें ऐसे कैंडिडेट चाहिए जो कि फोरमैन के लेवल के हों, मीन्स जिन्होंने या तो मेंटेनेंस में काम किया हो, तीन से पाँच साल जेनुअनली काम किया हो और वो इस क्राइटेरिया को फुलफिल करते हों फ्रेंड्स, क्योंकि जो वीज़ा का जो प्रोसेस होता है इतना ईजी नहीं होता है। देखिए गल्फ़ में तो अच्छी बात है कि हम फ्रेशर को भी भेज सकते हैं, बिना आईटीआई वाले को भी भेज सकते हैं, मीन्स कोई भी बुलाया जा सकता है वहाँ। गल्फ़ आपको ये मौका देता है दोस्तों, है ना, अच्छी बात है ये। लेकिन जब बात आती है यूरोप की, जब बात आती है न्यूजीलैंड की, तो फ्रेंड्स क्राइटेरिया बहुत ही स्ट्रिक्ट हो जाता है। तो आप ये ना सोचें कि आप कुछ एक्स्ट्रा पैसा ऑफर करेंगे या आप कुछ शॉर्टकट अपनाएंगे, कोई जुगाड़बाजी करेंगे, कोई सर्टिफिकेट कहीं से बना के ले आएंगे, काम हो जाएगा, बिल्कुल नहीं होने वाला, ठीक है। और बहुत लिमिटेड ओपनिंग्स हैं। तो अगर आप स्टील फैब्रिकेटर हैं और आप इस क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, आप तभी हमारी टीम को कॉल करें, बेकार में अपना समय वेस्ट ना करें। और भी कई सारी ओपनिंग चल रही हैं यूरोपियन कंट्रीज़ की, गल्फ़ कंट्रीज़ की, जहां पर कोई भी आदमी अप्लाई कर सकता है। जैसे क्रोएशिया का बाइक राइडर का काम है, या रोमानिया में you know एक असेंबली यूनिट का काम है, हॉस्पिटैलिटी के बहुत सारे काम चल रहे हैं यूरोप के, वहाँ अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन इस पर्टिकुलर ओपनिंग के लिए फिर से मैं दोस्तों आपको बोलना चाहूँगा, तभी अप्लाई करें अगर आप सचमुच स्टील वेल्डर हैं और आपको काम जनरली आता है और आप ये सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स में हमें प्रोवाइड कर पाएंगे और साथ में आपको इंग्लिश भी आता है। सो दैट्स इट फ्रेंड्स, ये था न्यूजीलैंड का ब्लॉग। इस तरीके से आप साथ बने रहें, मैं और भी बहुत सारी ओपनिंग्स आपके साथ शेयर करता रहूँगा। यूट्यूब के साथ साथ Facebook, Instagram, LinkedIn, Twitter, almost सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर आपकी कंपनी ContraMentors अवेलेबल है। थोड़ा सा टाइम निकाल कर वहाँ पर भी हमें फॉलो कर लें। डिस्क्रिप्शन के अंदर बाकी की डिटेल्स और अपनी टीम के कॉन्टैक्ट नंबर्स मैं दे रहा हूँ। अगर आपका प्रोफाइल मैच करता है, आप अपने डॉक्यूमेंट्स को ईमेल कर दें और वर्किंग आवर्स में उन्हें कॉल करें, मंडे टू सैटरडे दस बजे से लेकर शाम को साढ़े पाँच बजे तक। Thank you very much guys, all the best.